बिग बoss के घर में प्रियंका चौदरी के कर करेक्टर पर उठे सवाल तो अंकित गुपता के कंधे पर फूट-फूट कर रही पताते हैं आपको किसने उठाए है प्रियंका चौदरी के के करिक्टर पर सवाल इस वीडियो में दोस्तो सौंदर्य शर्मा इस वक्त बिग बॉस के घर में काफी ज़ादा लाइम लाइट बटो रही है गौतम विक के साथ जो उनकी नस्दीकिया बढ़ रही है वही शालीन भनाउट के साथ जो उनके फ्लोर्टिंग सेशन चलते हैं उस बीच सौंदर्य शर्मा जो है सच में बाजी मारती मी नज़र आ रही है और वही अंकित गुपता ने उनके रिष्टे को फेक भी बताया था और ये सब चीज़े कैमरा के लिए वो करते हैं ऐसा भी उन्होंने कहा था इससे पहले आपको बता दे कि सौंदर्य शर्मा किसी के साथ बात करते हुए ये भी पाई गई थी जिसमें उन्होंने कहा था कि प्रियंका चौधरी जिस तरह से बिहेव करती हैं अंकित के साथ जब वो उनके घर शादी करके जाएंगी तो अंकित की मा अपना गरा दमालेंगी दोस्तों ये काफी बड़ी स्टेटमेंट है और सलमान खान ने वीकेंड के वार पर इस बात को सभी के साथ में रिवीर कर दिया है उन्होंने ये भी बता दिया है कि ये बात सौंदर्य शर्माने कही थी जिसके बाद प्रयंका जो है वो संदर्य पर भड़कती हुए नज़रा रही है अब भी बढ़कने की बाद तो है ही ये काफी बड़ी बात है और वो भी किसी की मा के लिए जिसके बाद अंकित गुपता और प्रेंका चौधरी काफी अच्छे से उनसे लड़ते हुए नज़र आए और हमेशे किता प्रेंका चौधरी जहां संदरे शर्मा पर बरस रही थी वही अंकित गुपता उन्हें शांत करा रहे थे अब भई इसमें अंकित की भी गलती नहीं है उनका जो मिजाज है वो बिलकुल अलग है वो काफी शाद रहते हैं और ऐसे लड़ाईयों से दूर रहते हैं लेकिन ऐसे में पहली बार वो भी प्रेंका चौधरी के लिए स्टैंड लेते हुए नज़र आ रहे हैं ऐसी बात सुनने के बाद प्रेंका चौधरी के साथ देते हुए अंकित गुपता भी सौदरे शर्मा को काफी खरी-खोटी सुनाते हैं जिसके बाद सौदरे शर्मा भी चुप नहीं रहती और वो भी उल्टा बोलने लगती हैं सुंदरे शर्मा की गलती होने के बाद भी वो प्रियंका और अंकित के साथ तिल लगातार लड़ाई करती रहती है और वहीं उनके साथ खड़े होते हैं गौतम विग इसके साथ ही गौतम विग जो इस वक्त सुंदरे शर्मा को बेहत पसंद कर रही है वो संदरे शर्म के साथ देते हुए नजर आते हैं प्रेंगा गुपता ये बात सुनकर अपने आपको रोक नहीं पाती और सुबक सुबक कर रोनी लगती है अपने रूम में जाकर वो अंकित से कहती हैं कि उनको सच मिस्नास नहीं आ रही है ये लोग कैसी बाते करते हैं सल्मान खान के सामने उनकी बाते थी जो सामने आई हैं वो काफी ज़दा गलत हैं मैं यहां रहना नहीं चाहती और वहीं अंकित कहते हैं कि क्या फालतू लोगों के पीछे तुम अपनी एनरजी वेस्ट कर रही हो किन लोगों के लिए अपने आशु बहा रही हो और वहीं अंकित गुपता अपने गले से लगा लेते हैं प्रेंका चौधरी को दोस्तों ये लमहा काफी जदा प्यारा है खुबसूरत है लेकिन वही प्रेंका चौधरी के लिए ये काफी ज्यादा अपमान जनक बाते हैं प्रेंका चौधरी जो अपने कैरेक्टर पर सवाल उठते वक्त काफी ज़दा शांत रही लेकिन बाद में संदर्य शर्मा को उन्होंने सच में खरी खोटी सुनाई फिलाल घर में वो इस वक्त काफी अच्छी से बहेव कर रही है प्रेंका चौधरी को लोग बहुत पसंद कर रहे हैं अंग्टित के साथ उनकी जोड़ी को बहुत पसंद किया जाता है लेकिन वही घर में काफी लोग है जो उनके रिष्टे पर काफी बार सवाल उठाते जबाब देंगी इस बात को भूलेंगी नहीं लेकिन इस बात को अपने गेम में ज़रूर याद रखेंगे फिलाल इस वीडियो में बस इतना ही संदर है कि इस स्टेटमेंट पर प्रेंका जिस तरह से रोई हैं उनके रोने पर आपका क्या कहना है हमें कॉमन किते जरूर ब झाल